जय माता दी दोस्तों, वास्तुशास्त्र में दिशाओं का बहुत महत्व माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में न सिर्फ़ निर्माण करने करते समय बल्कि अन्य सामान रखते समय भी ये दिशाओं का सही प्रकार से ध्यान रखा जाए तो व्यक्ति कई तरह की समस्याओं से निजात पा सकता है। वास्तु के अनुसार यदि कुछ चीज़ों को दिशाओं का ध्यान रख कर घर में रखा जाए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। सुख और समृद्धि बनी रहती है। वास्तु में कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जिनसे घर में रखने से बरकत और खुशहाली आती है। लेकिन इन चीज़ों को भी सही दिशा में रखना आवश्यक होता है, तभी ये उत्तम फल प्रदान करती हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सी वो चीज़ है। धातु से निर्मित मछली और कछुआ। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में धातु का बना कछुआ और मछली रखना बहुत ही शुभ रहता है। धातु के बने कछुए मछली को हमेशा उत्तर दिशा में रखा जाना चाहिए। इससे दरिद्रता दूर होती है और घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। कछुआ रखने से घर में न सिर्फ़ सुख समृद्धि आती है, बल्कि इसे वास्तु के निवारण के लिए भी महत्वपूर्ण माना जाता है। बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। माँ लक्ष्मी की प्रतिमा। माँ लक्ष्मी धन और ऐश्वर्य प्रदान करने वाली देवी हैं। उत्तर दिशा को धन की दिशा माना जाता है, ऐसा मानते हैं। वास्तु के अनुसार घर की उत्तर दिशा में कमल के आसन पर विराजमान माँ लक्ष्मी की ऐसी तस्वीर जिसमें वे अपने हाथों से सोने के सिक्के की बारिश कर रही हों। वास्तु विज्ञान के अनुसार इससे माँ लक्ष्मी कृपा बनी रहती है, जिससे आपके घर में धन धान्य की बरकत होती है। भरी सुराही या मटका। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आप चाहते हैं कि घर में धन की बरकत बनी रहे तो अपने उत्तर दिशा के में पानी से भरी मिट्टी का सुराही या अथवा घड़ा रखना चाहिए। इससे कभी भी पैसों की किल्लत नहीं होती है। घड़े या सुराही को रखते समय इस बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि यह खाली ना हो, ऐसे ही इसमें पानी कम होने लगे उसे बदल कर नया पानी भर कर रख देना चाहिए। घर में रखें वास्तु का परमिट। वास्तु के अनुसार घर में पिरामिड रखने से सकारात्मकता का संचार होता है। पिरामिड कई परेशानियों को दूर करने में कारगर होता है। आप अपने घर में चांदी, पीतल अथवा तांबे से बनी पिरामिड रख सकते हैं। इसे सामान्य घर की उत्तर दिशा में रखने से धन में बरकत होती है। इसके अलावा यदि आप बच्चे की पढ़ने पढ़ने की मेज पर पिरामिड रखने से पढ़ाई में एकाग्रता बढ़ती है तो पिरामिड को यदि ऐसे स्थान पर रखा जाए जहाँ परिवार के सभी सदस्य एक साथ सबसे ज़्यादा समय बिताते हों तो उसमें प्यार बढ़ता है। तोते की तस्वीर। जिस घर में पढ़ने वाले बच्चे हों उस घर में तोते की तस्वीर लगाना बहुत ही शुभ मान रहता है। वास्तु के अनुसार यदि उत्तर दिशा में तोते की तस्वीर लगाई जाए तो पढ़ाई करने वाले बच्चे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है।